नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों, आप में से कई लोगों का ये कहना था कि किस तरीके से जो है होली के दिन राधा कृष्ण जी हो, लक्ष्मी नारायण हो या फिर माता रानी को जो है धूप विलास किया जाएगा, रंग विलास किया जाएगा, पुष्प विलास किया जाएगा, उसके बारे में दिखाने को। तो उसी के लिए जो है आ, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वैसे तो मैंने ये वीडियो एक्चुअली ऑडियो के साथ ही पूरा बनाया था, पर पता नहीं क्या हुआ कि ऑडियो में थोड़ा गड़बड़ी हो गई, तो फिर से जो है मुझे इसके लिए वॉइस अलग से देना पड़ रहा है। तो थोड़े बहुत चीज़ें जो है आ, मतलब आपको शायद वीडियो के साथ ऑडियो में थोड़ा बहुत कई कई जगह पर अलग अलग लग सकता है, पर मूल रूप से क्योंकि मैंने यहाँ पर बस आप लोगों को समझाने के लिए ही जो है यहाँ पर संक्षिप्त आयोजन करके बस आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में, जैसे कि मैंने लक्ष्मी नारायण को बैठाया है और दोनों तरफ जो है मैंने फूलदानी रखा है, दोनों तरफ दो कटोरी में जो है मैंने अबीर गुलाल रखा है और उसके साथ साथ जो है मैंने सामने फूलों के पंखुड़ी रखे हैं। फूलों के पंखुड़ी रखना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि प्राचीन समय में यही मान्यता था कि जो पुष्प पंखुड़ी होते हैं उसी से ही जो है मूल रूप से होली खेले जाते हैं। बाद में उसे जो है रंग आदि से खेलने का प्रचलन बढ़ा, पर मूल रूप से अगर प्राचीन होली की देखी जाए तो उसमें जो है यानी कि रंग उत्सव की देखी जाए तो प्राकृतिक रंग, प्राकृतिक पुष्प से, प्राकृतिक नाना प्रकार के नाना रंगों के पुष्प से ही जो है वो होली खेले जाते थे। तो इसलिए जो है पुष्प के पंखुड़ी रखना बहुत ज़रूरी है। आप इस तरीके से जैसे मैंने लक्ष्मी नारायण को बिठाया है, आप अपने इष्टों को बिठा सकते हैं। आप राधा कृष्ण को, जानकी रघुनाथ को, माता रानी को, ओ शिव अन्नपूर्णा को, किसी को भी इस प्रकार से बिठाइए। दोनों तरफ बहुत अच्छे तरीके से जो है बहुत अच्छे अच्छे फूलों से सजाकर दो फूलदानी रखिए। दोनों तरफ ही जो है आप रंग रखिए, मतलब अबीर गुलाल से भरा हुआ कटोरी रखिए, थाली रखिए छोटा वाला, या प्लेट रखिए, या फिर आप दूसरे प्रकार की कोई पात्र आपके पास है सुंदर वाले तो उसे भी जो है आप इसमें रख सकते हैं। और पंखुड़ी जो है फूलों की वो आप रखना बिल्कुल मत भूलिएगा। गुलाब के पंखुड़ी, जितने भी अच्छे अच्छे प्रकार के आपको फूलों के पंखुड़ी आ, मिल जाए ना, आप वही रखिए। अब कई लोग कहते हैं कि गुलाब के रखिए या नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। आपको जो भी सारे अच्छे वाले फूलों के पंखुड़ी मिलते हैं आप पलाश के रख सकते हैं, आप दूसरे दूसरे प्रकार के फूलों के भी रख सकते हैं। मूल विषय यहाँ पर यही है कि पंखुड़ी रखना ज़रूरी है। तो अबीर गुलाल के साथ पुष्प के पंखुड़ी आपको अलग से रखना बहुत ज़रूरी है। कई लोग मिठाई आदि रखते हैं, पर मैं कहूँगा कि जब आप जो है रंग विलास कर रहे हैं, जब आप जो है पुष्प विलास कर रहे हैं, यानी कि इसे रंग विलास, पुष्प विलास, धूप विलास कहा जाता है। जैसे चंदन का श्रृंगार होता है ना गर्मी के समय, तो उसे चंदन विलास कहा जाता है। तो ये मूल रूप से रंग विलास ही है क्योंकि ये होली के दिन आप करेंगे और उसके साथ साथ ये धूप विलास किया जाएगा।
धूप आप देख रहे हैं कि मैंने जो है धुनुची धूप जलाए हैं, तो धुनुची धूप ही आपको जलाना है उस प्रकार से, और ये मूल रूप से जो है गंध के लिए है। आप देखिए जैसे कि मैंने भगवान के सामने रखा, सामने अगर आप रखते हैं ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, यानी कि ईश्वर के अग्रभागे जो है, भगवान के ये जो भी प्रतिमा है, फोटो है, उनके अग्रभाग में अगर आप जो है धूप रखकर धूप विलास करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। जैसे देखिए मैंने फूल के जो थाली है वो मैंने आगे कर दिया है और अब जो है मैं धूप वहाँ पर रखकर आप लोगों को दिखा रहा हूँ। एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, जब आप कलश स्थापना कर रहे हैं तो कलश तो भगवान के अग्रभागे ही रहेगा, उसके सामने जो है पंखुड़ी वाले जो थाली होंगे पुष्प के वो रहेगा, दोनों तरफ जैसे रंग और फूलदानी है वो तो रहेगा ही, और उसके आगे जो है मतलब भगवान के सिर एकदम सामने जो है कलश के एकदम बराबर जो है वहाँ पर ये जो धूपदानी यानी कि जो धुनुची पात्र है वो रहेगा। तो उसी प्रकार से जो है आपको धूप विलास करना है दोस्तों धुनुची से, इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। वैसे तो आ, आ, मतलब अब आप जो है ए, दोनों तरफ भी, मतलब धूप विलास में उस तरीके का कोई नियम नहीं होता है, भगवान के दोनों तरफ भी आप रख सकते हैं या फिर उनके दाहिने तरफ या बाहिने तरफ भी आप रख सकते हैं, क्योंकि ये अलग से कोई उस प्रकार से कोई निवेदन नहीं हो रहा है। ये मूल रूप से भगवान को सुगंध देने के लिए विलास किए जा रहे हैं। विलास अर्थात भगवान के मनोरंजन के लिए, भगवान को आनंद प्रदान के लिए, उनके विनोदन के लिए जो है हम ऐसे पुष्प जो है उनका श्रृंगार कर रहे हैं, पुष्प से सजा रहे हैं। पुष्प में भी एक सुगंध होते, उसके जो रंगों की सुंदरता होती है वो होती है, उसके साथ साथ जो अबीर गुलाल है वो तो है ही, साथ में जो है ये जो धूप के सुगंध, ये जो धुनुची धूप आप जलाएंगे, ये जो धूप विलास के जो धुनुची धूप जलाएंगे, यानी कि रंग विलास के समय जो धूप विलास आप करेंगे तो उसमें जो धुनुची धूप आप जलाएंगे दोस्तों, उसमें आप चंदन, अगरू, राल, गुग्गुल, ये सारी चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने की कोशिश करिए, क्योंकि ये जो है ना बहुत सुगंधवर्धक होता है। और इसमें थोड़ा सा घी अवश्य डालिए, क्योंकि घी डालने से क्या होता है दोस्तों, घी डालने से ना जो सुगंध है वो बहुत समय तक रहता है, मतलब बहुत टिकाऊ हो जाता है। तो धूप विलास में आपको बहुत तेज़ नहीं जलाना है, ऐसा नहीं है कि बहुत तेज़ आपने धूप जला दिए और बहुत सारा धुआं एक साथ हो गया, ऐसा नहीं। धीमे धीमे छोटा सा जो है कपूर के टुकड़े से भी आप जला सकते हैं, या फिर छोटा सा आप अगर घी के बाती करके जलाना चाहते हैं तो वो भी जला सकते हैं। मैं तो पसंद करता हूँ कपूर से, क्योंकि ये विलास है, सुगंध के विषय, तो छोटा सा कपूर से जलाना ही सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ होता है। तो आप अपनी पसंद के उसे जला लीजिएगा। पर यहाँ पर मूल विषय जो है, यहाँ पर आपको धुनुची धूप करना है, अगरबत्ती या धूप बत्ती नहीं। कई लोग मुझसे इस समय कहते हैं कि धूप विलास अगर हम लोग कर रहे हैं क्योंकि वो सुगंध के लिए है, तो क्या धूप कप जो मिलता है बाजार में, क्या उसका इस्तेमाल किया जा सकता है? तो देखिए, वैसे निवेदन और आरती के लिए तो मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करता हूँ। हमेशा पारंपरिक तौर पर जिस प्रकार से धूपाग्नि जलाकर जो है धुनुची धूप जलाई जाती है, मैं वही कहता हूँ हमेशा। पर अगर आप धूप विलास कर रहे हैं तो उस समय अगरबत्ती और धूप बत्ती से बेहतर है कि आप अगर जो है करना चाहते हैं धूप कप का इस्तेमाल तो कर सकते हैं दोस्तों, समस्या नहीं है उसमें। पर फिर भी मैं आपको कहूँगा कि अगर आप जो है धुनुची धूप प्रॉपर तरीके से जलाकर धूप विलास करते हैं तो और भी ज़्यादा सही होता है। घर पे आप थोड़ा धूप बनाकर रखिए, रंग आदि भी आप बनाकर रख सकते हैं। मतलब जो रंग विलास के लिए जो लाल रंग, पीले रंग, ये ना पहले हम लोग हम लोग भी घर पे बनाते थे जो फूलों के पंखुड़ी को सुखाकर। अभी एक्चुअली समय का भी अभाव हो गया है और लोग भी नहीं होते, क्योंकि कई सारे लोग एक साथ मिलकर जो है ना ये करने से बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता, मतलब बहुत आनंद महसूस होता है। उत्सव के आनंद तो उसी में है ना कि सभी लोग मिलकर करते हैं जब, तो उसी में होता है। और उसके साथ साथ जब वो सारे वस्तु जो है भगवान को चढ़ाया जाए तो उसमें एक भक्ति का प्रदर्शन होता है, एक मन को बहुत शांति मिलती है, क्योंकि भगवान हमारे हर कार्य के साक्षी है। तो उत्सव के समय भी हम उन्हें साक्षी मानकर ही आनंद कर रहे हैं। तो धूप विलास, रंग विलास इस प्रकार से करने के साथ मैं आपको कहूँगा कि आप थोड़ा सा समय जो है भगवान के साथ होली अवश्य खेले। होली अवश्य खेलने का क्या मतलब है, मैं ये नहीं कह रहा आपको कि आप मोहल्ले में या फिर अपने जो सोसाइटी है वहाँ पर जाकर ना खेले, आप होली बिल्कुल खेले उस समय। आ, पर जब होली के दिन तो ऐसे होता ही है, मतलब एक दूसरे को रंग लगाने से ही जो है कहते हैं कि आ, वो एक प्रकार से जो भी सारे गिले शिकवे होते हैं वो मिट जाते। तो ये होली आप अवश्य मनाएं उस तरीके से दोस्तों। पर भगवान के साथ भी जो है आधा घंटा एक घंटा कम से कम जो है आप उनके साथ इस प्रकार से रंग विलास के साथ, धूप विलास के साथ उनके साथ बैठे, थोड़ा भजन करें या फिर थोड़ा आरती आप करें, धूप दीप जलाकर थोड़ा आप आरती करें। तो इस प्रकार से जो है ना भगवान के साथ भी थोड़ा समय बिताना चाहिए होली के दिन और रंग विलास धूप विलास करते समय। तो देखिएगा आपको भी बहुत अच्छा लगेगा, आपके मन को भी बहुत शांति मिलेगी ये कार्य करने के बाद। ये आप पहले करिए और उसके बाद मोहल्ले के साथ अपने सोसाइटी में जाकर जो है आप होली खेलिए और उसके बाद जो है आप संध्या के समय फिर से जो है जो रंग विलास और धूप विलास पुष्प आदि थोड़ा बदल दीजिए। पंखुड़ी जो रखे थे वो थोड़ा नए पंखुड़ी दे दीजिए, रंग थोड़ा नहीं दे दीजिए, धूप विलास कीजिए और उस समय भी आप थोड़ा आरती आदि करके होली के आप गीत आदि कर सकते हैं या फिर जो भी आपको भजन आता है वो आप कर सकते हैं, या नहीं आता तो सभी मिलके बस आरती ही कर लीजिए धूप दीप से और शंख घंटी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। भजन जैसे वैष्णव घरों में खासकर जो है कई प्रकार के भजन वो गाते हैं, जय जगदीश हरे भी गा सकते हैं दोस्तों। तो धूप विलास और रंग विलास का मूल विषय होता है भगवान को हम मनोरंजन कर रहे हैं, अर्थात भगवान को हम जो है अपने तरीके से आनंद प्रदान कर रहे हैं उनके विनोदन का ख्याल रखते हुए। और ये आप लक्ष्मी नारायण, राधा कृष्ण, जानकी रघुनाथ, शिव पार्वती किसी के साथ भी, मतलब किसी भी आपके इष्ट जो कोई भी आपके जो इष्ट है, कोई भी देवी देवता जो भी आपके घर में जो है ना स्थापित है, आप उनके साथ ही इस नियम को जो है संपूर्णता से पालन कर सकते। उसमें किसी भी प्रकार की कोई बाधा या फिर कोई निषेध बिल्कुल भी नहीं है। जो लोग मन में इस प्रकार की ये जो ओ फालतू के विषय लाते हैं, मैं कहूँगा कि इस प्रकार के विषय अपने मन में मत लाने दीजिए। भगवान के साथ होली मनाए, बहुत ही आनंद करे, बहुत आनंद करे दोस्तों, बहुत आनंद करे होली में। भगवान के साथ होली मनाते हुए इस प्रकार से ए रंग विलास करते हुए, धूप विलास करते हुए, पुष्प विलास करते हुए जो है आप बहुत अच्छे तरीके से बहुत आनंद होकर जो है होली अवश्य मना। और इस वीडियो में आप लोगों ने मुझे कहा था कि रंग विलास और धूप विलास दिखाने को, तो इस प्रकार से ही जो है आप दो फूलदानी लगाकर दो कटोरी जो है आप कई प्रकार के रंग रख सकते हो, वो रख के और धूप जलाकर धूप विलास करिए। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे ये कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।